हलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है ट्रावल विद्मिकां की यूट्यूग चैनल पे इस चैनल पे आपको बता है कि ट्रावल वीडियो और उसके साथ ट्रावल करने के लिए जो इन्फोर्मेशन है वो शेयर होता है तो आज ऐसे सब्जेक्ट मैंने चुना जो नया बाइकर् वीडियो है जो रइट करते हैं उनको भी काम किस मिल जाएगा और जो नया है उनको भी है आप देखते रहे हैं क्या-क्या मिलता है 요 तक देखिएगा अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि आभी कि तक तो सब्सक्राइब कर लीull कृष्ट में बीटवण कोश्चन है कि जो लोग नया नया राइट करना चाहते उनके लिए क्या क्या चाहिए आप बहुत ही कम प्राइज में पहले शुरू कीजिए उसके बाद तो यह धीरे धीरे चलता जाएगा आप अपने आपको अपडेट करते जाओगे और आपका जो गेर से ओभी अपडेट होता जाएगा खुद बाखुद थोड़ा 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 मतलब खुद यह सब बैठने लगए अपना जगा पर और एक बात यह जो टी-शर्ट है यह इंडियान आर्मी का जो टी-शर्ट है एक्चुलिए मेरा एक बहुत ही मतलब क्लोज है फ्रेंड हो मुझे क्योंकि आपका कोई भी कहीं स्कीट होता है थोड़ा बहुत कई भी कुछ होता है आपका क्या आपका कुछ होगा नहीं ज्यादा आपका चोट लगता है इस दोनों मतलब एलबो पर और नीज पर तो उनको बचाना चाहिए और क्या होता है यह मेरा खुद का फेलिंग है मै जब पहले राइड किया था तो यह सब पहनने के बाद एक confident आपने आप आता है जो राइड के वक्त बहुत आपको moral boost आफ करता है और आप बहुत energy हो और मतलब दिमाग को शांत रख के कुछ काम कर रहे हो तो वो आपके मतलब काम को उस level पे ऐसे ही पहुचा देता है तो आप मेरे recommendation है यह कि आप एही पहनिए आप online में भी बहुत सारे चीज मिल जाते है और यह भी मिलता है मैंने यह offline से लिया यह दो knee guard है और यह और यह जो elbow guard है यह प्रो बाइकर्स का है जो एक local company है और मैंने इसको offline से लिया था क्या मुझे 11 से 12 सो पड़ा था जो कोलकाता का वोलिंग्टन है वहां का जो bike market है सब कुछ मिलता है तो वहां से ही मैंने इसको उठाया था आपको यह चीज online में भी मिल जाए और एक चीज आप मुझे पूछ जैकेट नहीं चाहिए मेरा सुजाओ है पहले आप राइडिंग जैकेट नहीं लीजिए तहीं मतलब वही अच्छा है आप यह लीजिए आप मतलब आपको भी वह होना चाहिए ना मैं राइट में comfortable हूँ की नहीं हूँ पहले से लगता है यह बहुत आसान है यह सब होता है आप किसी दिन लंबे राइड पे जाओगे तो बारा घंटा तेरा घंटा मैं पहले राइड में सोला घंटा राइड किया थे सुबह का छे बजे से लेके रात की दस बजे तक जो वीडियो लिंक मैंने उपर दे दिया आप चाहिए तो देख सकते हैं मैं हम लोग कुछ रस आप को तयार होना है तो यह चीज आप ले लीजिए और एक है आप जो शूज है वह अच्छा शूज लीजिए मेरे ख्याल से सब क्या करते हैं मैंने देखा है ऊड्लेंड का शूज ले लेते आप एक लाग देखिए एक ऊड्लेंड का शूज आता है आपका 4000-2000 में इतना क्या क्या करता है तो उसी वक्त मैं जो डेकतलन केचुए का जो शूज है वह पहनता था तो उसका मैंने एक शूज लिया था 1300 रुपया तो वह मेरे को बहुत इस राइड में मैं अभी भी वह शूज पहन के राइड करता हूं तो आप चाहे तो उस शूज को भी आप आफ ले सकते हैं लेकिन अभी मैं बहुत सारे लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया सब चीज का जो नया वाइकर से जो पुराना वाइकर से कोई भी आप ले सकते देख सकते कुछ भी सब चीज मतलब सब वेबसाइट के लिंक मैंने दे दिया काफी लंबा चोड़ा है आप एक एक करके टाइम लेके देखिए सभी रेपूटेटेट वेबसाइट हैं कोई फेक नहीं है तो अब क्या है यह आप सिफ यह एलबो का नी का डॉर एक शूज ले लीजिए फिर राइट कीजिए छोटा दो-तिन राइट कीजिए उसके बाद लंबा राइट ट्राइ कीजिए तो तभी आपको पता चल जाएगा आपका आप कितना पानी में खड़े हो मैंने भी ऐसे ही खुद खुद को ऐसे ही ट्रेंड किया तो यह अलग सा बात है मैं पहले से एडवेंचर करता था वो मेरे को बहुत काम आये उसके पहले मैं एंसीजी में था सिनियर डिव एपलाई करता हूं मेरे राइड में तो काफी हथ तक यह आसान हो जाता है और आपको तो पता यह मतलब यह जो एडवेंचर इसमें रिटेक का कोई चांसे नहीं होता है डिसिशन बहुत जल्दी लेना पड़ता है तो दिमाग को ठंडा रखके डिसिशन लेना बहुत वह है डिसिबलेंग डिसिपलेंग डिसिपली आप एक टीम में राइड कर रहे हों तो यूनिटी बहुत ज़्यादा चाहिए आपसका मतलब मेल आपसका जो जीब जाधा जरुरत होती है आप एक टीम की क्या पार्फॉर्म करोंगे तो ह Impf हम लोएक आपना चो टार्गेट ह मैं डेडिकेट करता हूँ मेरा जो NCC का जो अभी जो NCC में रेगुलर कर रहे हैं और जो X NCC के डेट हैं सब के लिए हम लोग जब स्कूल में थे हम कोई English में तो पढ़ा नहीं हम लोग सरकारी स्कूल में पढ़ते तो वहां पे NCC बहुत ज्यादा उनका मतलब होता था एक्टिविडिस होता था तो अभी मैंने देखा कि स्कूल में धीरे धीरे ऑपसलीट होता जा रहा है तो मैं चाहता हूं फिर से वह NCC बापस आए क्यूंकि आप खुद बाखुद एक डिसिप्लिन के धाचे में ढलता हो जाओगे और आप लाइफ में डिसिप्लिन होगे तो कहीं भी आपको पहुचना है आप आसानी से उसको पहुच सकते हो क्यूंकि यह मेरा मानना है कि लाइफ में कोई शॉटकार्स नहीं होता है अगर शॉटक 25 गोर्का राइफिल्स के अंडर हमारा ट्रेनिंग हुआ था तो उसमें एक लाइन जो हमारा जो इंस्ट्रक्टर थे वो कहते थे आप सिखलाई में जितना ज्यादा पसीना वहा होगे लडाई में उतना कम खून भैग तो वही मैं अपने लाइफ में भी वो लाइन को अभ उतना ही रंग दिखाएगा मतब रंग लाएगा वह चीज तो इसी नोट के साथ खतम करते हैं आपको अगर यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि ऐसे बहुत सारे वीडियो से ट्रावल ब्लॉग है जो कि इस चैनल म मैं हपते में दो दिन लाता रहता हूं यह बस यह फ्री है आप सब्सक्राइब कर दीजिए उसके बाद एक बेल वटन है उसे भी दबा दीजिए और भी अच्छा लगे दोस्तों के साथ आप शेयर करना चाहते हैं शेयर कर सकते हैं मुझे कोई दिक्कत नहीं है खतम करने क चाहते हैं